बिस्मिल्लारुर्रह्मानिर्रहीम हम sequential logic circuit design के एक और topic को कवर करें जो कि है design procedure इसको हम कुछ example से करेंगे ताक कि थोड़ा सा simple हो जाए पहले देख लेते हैं design procedure क्या है जब आपको sequential logic circuit design करने लगें उसके कुछ procedure है अगर आपको याद हो analysis इस exactly opposite of analysis जो analysis की steps से हम उनको oppositely run करेंगे आप सबसे पहले आपको कोई भी circuit हो या तो statement में बता दिया जाएगा कि आपने यह circuit बनाना या उसकी state diagram दे दी जाएगी कि यह state diagram है आपने इसका synchronous sequential logic circuit बनाना है तो आप state diagram को लेंगे state diagram से table extract करेंगे उसके पर state reduction and assignment निकालेंगे करेंगे फिर उस table के बाद आप उससे flip-flop transaction table बनाएंगे उस flip-flop transaction table से basically मकसद यह आप यह find करेंगे यह आपने कोई सब flip-flop use करना है उससे पहले हम excitation table कर रहे थे basically excitation table पहले करने का मकसद यह था तागे हम flip-flop selection कर सकें उसके बाद आप simplification का procedure करेंगे फिर आप को in equations को implement करके अपना logic circuit implement कर लेंगे यह आपका basic किसी भी sequential logic circuit को design करने का procedure है अगर इस procedure को opposite run करें तो यह आपका analysis का procedure बन जाता है अगर आपको याद हो कि हमें एक circuit दिया जाता है उसके हम equations निकालते थे उस equations हम table बनाते थे उस table से मुसकी स्टेट transaction डाइग्राम बनाते अगर फॉक्जमपल यह हमारा पस कोई स्टेट डाइग्राम है अगर आप स्टेट डाइग्राम को देखें तो यह हमारा टू बिट काउंटर है टू बिट काउंटर 00 से स्टार्ट हो रहा है जीरो वמצर्स स्टेट हैं उसके बाद उससे स्टेट 50 है उसके बाद स्टेट 11 है थोड़ा चाchmal माइथ इसको मैं तूंडीफाइड किया है यह बताने के लिए कि इसकी क्योंगत है यह यह भूष क्यूंग बित ईसीतरहिं तबिक लिए फिडिницу ए está जब 0 1 के उपर जाएंगे तो Q0 की नेक्स स्टेट 1 हो जेगी और Q1 की नेक्स स्टेट क्या हो जेगी 0 है 0 ही रहेगी अब यहाँ पर देख रहे हैं हम इस चीज को आपकी स्टेट डियाग्राम को टेबल में ट्रांसलेट के लेते हैं जब आपकी पहली क्लॉक आएगी जब आपकी दूसरी क्लॉक आएगी जब आपकी तीसरी क्लॉक आएगी और जब आपकी चोहती क्लॉक आएगी उसके बाद यह रिसाइकल करकर वापस यहां पर आजेगा अगर आपका इनिशली सिस्टम यह उसकी कुरेंट स्टेट 00 है परेंज स्टेट 00 है जो ही पहली क्लॉक पल्स आएगी तो उसकी नेक्स स्टेट क्या बन जेगी 01 इसका मदब क्यों 0 की नेक्स स्टेट 1 पुल्स तो इसकी नेक्स स्टेट किया बन जबन जीडिगी फिन जिरो बन जेगी यह जो की जीरो है इसकी वन स्टेट 0 में ट्रांसेक्ट हो जाएगी और क्यूंट कि जेट पर वन में जब्सक्राइग अगर आपका सिस्टम ट्रॉक ओपर आपक्ट आ कंटर ने ुण जीर जीरो के उपर इसके बाद इसी तरह रिसाइकल कर जाएक हॉँआ यह प्रोसिजर क्लॉक 5 में फिर 0 से 1 क्लॉक 6 पर 1 से 2 और इसना चलता रहेगा अब इस प्रोसिजर को implement करना चाहने using D flip-flops, हम D flip-flops से इसको implement करना चाहना, तो हम D flip-flop use करेंगे, अब यहां पर देखें, यह D flip-flop का excitation table है, excitation table क्या क्या क्यता है, कि अगर D flip-flop की current state zero हो, उसकी next state भी हम zero चाहते हैं, तो input के ओपर हम क्या देंगे, जीरो देंगे अगर दीफेफिफ्लॉप की करन्ट स्टेट जीरो है उसकी नेक्स टेट हम वन जाते है कि फिट रहा देंगे एगिalterे कि स्टेट है वन वन हो क्रिंट स्टेट वन हूं और थयरो करना चाहते ह certain पर बन रही है वह यह टेबल है प्रेजिल स्टेट नेक्स टेट और यहां और हम दी फ्लोप की इन्पुट को बना रहे हैं मैं पहले डी वन को ले ले तो डी वन किस चीज के लिए जो हमारा फ्लिफ फ्लॉप नूमबर वन है अब देखें यह काउंटर बनाने के लिए में दो फ flip-flop number D1 के लिए हम बनाते जाने अगर D1 है flip-flop number D1 क्योंकि counter है हमें दो flip-flops चाहिए होगे एक flip-flop का नाम D1 रख लेते हैं उसकी output का नाम हम क्या रख लेते हैं Q1 अगर Q1 की crunch state 0 है और हम next state भी 0 बनाना चाहते हैं crunch state 0 है next state भी 0 बनाना चाहते हैं तो हम D1 के ओपर देंगे जीरो देंगे तो इसी तरह नेक्स टेट भी 0 बनाना चाहते हैं तो यहां पर देख लिए नेक्स टेट 1 बनाना चाहते है तो आप D के ओपर क्या देंगे बन देंगे तो जो भी आपका D flip-flop पर जब आप बंदेंगे तो आपकी निक्स टेट बंजी इसी तरह अगर डीज़ फ्लॉप की करण स्टेट बढ़न है एक स्टेट भी आप रखना चाहते तो आप डीज़ फ्लॉप के उपर क्या देंगे वन देंगे यह वही श्टेट रहेगी याप देगे हमें इसको एक्स state 1 से आप सब्सक्राइब 1 एंक्सटेट ऊपर किया जना है वाँ तो हमने यहाँ पर निग तेट 1 नीज जेट दो एडी फिलिफ्ल लॉप्र एसे जी रो तो आप इन्पूट के उपर जीडि़ो देने पिर आपको अगर दिफ्लिफ लो कि अपको एपको एक्साइटेशन किया है यहांपर अब हम डीजी रोगए को बना लेते हैं डीजी रोग गनी यगा चैनी डीजी तॉट अगह अगर डी 0 की हम बन देने इंपूट एपोर ऌन च्राइवड nostra संगने यहां लेगा नलेकि止 धेलो नेंगे हम बनाना चाहर है यह उनए है यहांप चैनल नो दे जीरो है next state one करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे input के ओपर one देंगे next state one बचाए गार करना चाहते हैं तो आप input के ओपर zero देंगे next state क्या बचेगी जीरो बचाईगी टेबल निकानने के पाद हम simplification का procedure करेंगे अप simplification के procedure के लिए अब सबसे पहले इस table को देख लिए हम यहाँ पर देखे वापस चार combination बन रही है तो चार combination के लिए जो हम के में यूज करते हैं वो four cells वाला के मैप है यहां पर हमने 4 cells वाला के में हैं बना लिया हमने डी 1 को प्लॉट कर दिया तो cell 00 में 0 आ रहा है cell 01 में 1 आ रहा है cell 101 में 0 आ रहा है अब हमने grouping कर लिए दो ones की group बनते हैं हम इसे इसकी expression निकालने तो simplify करना है मैं D1 की expression निकालना चाहूं तो expression निकालने के लिए मुझे क्या करना है कि हमाँ पस यह चार combination साफ सकती है जिसके ओपर D1 का यह reaction होगा तो हम इन चार combination के ओपर value plot कर देते हैं उसके बाद हम इसको simplify करें इसी तरह जब हमने D1 plot कर लिए D0 को भी plot करते हैं D0 को देख लें D0 बनता है 1010 तो 1010 plot कर गिया जब हम इसकी grouping बना है तो इन वन्स की group बन जाएगा अगर हम इसकी expression निकालना चाहते हैं तो यह आपकी D1 की expression है Q1 complement dot q0 यह वाली मिन टर्म आवी और इस तरह देखें तो यहाँ पर रहे हम आपस q1 multiply by q0 यह q1 dot q0 तो यहाँ पर यह वाली में टर्म आवी q1 exclusive और q0 हमापस d1 की expression अगई अगर d0 को देखें तो d0 straight forward है straight 2 का group बन रहा है और q0 complement आएगा तो हमने यहाँ पर क्या लिख दिया straight away q0 complement और जब हम इसको implement करें कि तो यह circuit हमारा बनेगा यह जो दो हमारे पर से equation आई है यह d1 की equation है यह d0 की equation है तो यहाँ पर मैंने इसको proteus पर simulate किया है यह आपका d0 है अगर आप d0 को याद करें तो d0 का connection क्या था d0 का connection था q0 dash तो यह देखें q0 dash को हमने लिया q0 का invert लिया यह हमारा d0 है इसका invert लिया और इसको वापस लाके feedback कर दिया d के अंदर और अगर आप d1 की expression देखें तो क्या था q1 exclusive और q0 यह हमारा q0 है यहां से हमने q1 को feedback किया दुनों को exclusive और किया d1 पर ले आए यह हमारी state diagram है तो पहला 00 sequence किया था 00 के बाद 01 1011 यहां पर देखें 00 अब उसके बास 01 10 और इसके बाद 11 recycle करेगा वापस 00 के पतर देगा तो यह हमारा basically design procedure था और design procedure किया कि आप state diagram बनाएंगे तो से state table निका लेंगे उसकी state reduction करेंगे फिर flip-flop deselect करेंगे फिर simplification करेंगे input output equations निका लेंगे और implementation करेंगे यह design procedure है किसी भी sequential logic circuit को design करने का